हमरे अनुरे मार तू हां।
तो तू गाना ना करबे शूटिंग ना करबे प्रमोदवा जान जिए आ तोरा के मारब आज मारी काल मारी कुत्ता नियन मारब।
वो भाई साहब, अभी तक आपने भोजपुरी में कंट्रोवर्सीज देखे होंगे, लेकिन अभी स्टार्ट होता है एकदम फिल्म टाइप का लड़ाई जो कि रियल दुनिया में हो रहा है। नहीं नहीं भाई, जिसको हम प्रेम से
तो मुझे लोग कोठा पुत्र बोलते हैं।
वो और प्रमोद प्रेमी के बीच में एक बहुत बड़ा महाभारत हो गया है जो कि अभी फेसबुक के लाइव तक ही सीमित है।
हम एकरा विषय में ना जेकर बोले करके जानतो नहीं कि हम ना एकरा एकर से कबो मुलाकात है, एकर नाम जरूर नहीं कि लोग कोठा पुत्र कहेला। तू बोलौले बक्सर बोलौले तो मिल, अगर असल बाप के अ, मतारी का अपन पैदाइश बढ़े चूतिया।
मतलब यार कुल मिला के गाली गलौज, मार पीट, ए टू जेड जितना भी गंदा वर्ड का इस्तेमाल किया जाए वो हर एक चीज का दोनों तरफ से इस्तेमाल होता है और ये सब होता है सिर्फ एक गाने की वजह से। एक्चुअली एक गाना आता है प्रमोद प्रेमी यादव का, जिसके बाद तुरंत खेसारी लाल यादव का भी गाना आ जाता है और खेसारी लाल यादव पे चोरी का आरोप लगने लगता है। लेकिन वहीं पे उनके जो राइटर हैं, जो साफ करने वाले राइटर हैं, वो कहते हैं कि नहीं भाई, खेसारी लाल यादव ने इस म्यूजिक को आज से पांच छह साल पहले यूज किया है, तो चोर कैसे हो जाएंगे। बस यहीं से पूरा कहानी स्टार्ट होता है और बुला लिया जाता है प्रमोद प्रेमी यादव को अखिलेश कश्यप के द्वारा बक्सर।
तू बोलौले बक्सर बोलौले तो मिल, अगर असल बाप के अ, मतारी का अपन पैदाइश बढ़े।
और जैसे ही प्रमोद प्रेमी यादव बक्सर जाते हैं, वहां से अखिलेश कश्यप भाग जाते हैं, ऐसा प्रमोद प्रेमी का कहना होता है। हालांकि लाइव में खूब मजाक उड़ाया जाता है प्रमोद प्रेमी यादव के लिए। ये कहते हैं अखिलेश कश्यप कि गले में जितना चैन था वो कहाँ गया, मतलब कि टोटली बर्बाद हो चुके हैं प्रमोद प्रेमी यादव। अखिलेश कश्यप का ऐसा कहना है। वहां पे प्रमोद प्रेमी भी चुप नहीं रहते और बोल देते हैं कि तुमको जो Magahiya Jawan नाम दिया है कोठा पुत्र, वो एकदम बिल्कुल सही है।
मगही के जवान का कहेला लोग कोठा पुत्र कहेला।
मतलब यार इन दोनों के लड़ाई में Magahiya Jawan भी शामिल हो जाता है। लेकिन ये चीज बिल्कुल गलत है। गाने को लेके मारने पीटने तक का आ जाना ये कोई कलाकार और राइटर का कहानी नहीं हो सकता है। ये हो सकता है कि बहुत बड़े गुंडे, बहुत बड़े तुर्रम खान समझते हो ये दोनों अपने आप को और अपना औकात जो है वो भूल चुके हैं। नहीं भाई, थोड़े पैसे आ जाने के बाद कोई भी अपने आप को गुंडा आजकल समझने लग रहा है और वही गलती ये दोनों भी कर रहे हैं। लेकिन बड़े बड़े दाऊद का भी इस दुनिया में नहीं चला, तो छोटा सा राइटर और छोटा सा सिंगर होके इतना बड़ा बात जो कर रहे हो, बेबुनियाद फालतू बातें, या अभी ही सीमित कर दिया जाए तो बेहतर होगा।